नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल यार Technical Bro में। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा कि दोस्तों धनी में जो है एक नया फीचर लॉन्च हुआ है। दोस्तों अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपके लिए बता दूं कि वो फीचर कौन सा है, क्या धनी ने कौन सा नया फीचर लॉन्च किया है। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में यही जानेंगे। दोस्तों इस फीचर का क्या बेनिफिट होने वाला है हमारे साथ में और दोस्तों क्या है ये फीचर, चलिए बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि यहाँ पर दोस्तों अभी जो है पहले हमें यहाँ पर दोस्तों डेली क्रेडिट कार्ड की जो लिमिट थी वो यहाँ पर मिलती थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है इनने यहाँ पर आप, आपको जो है डेली स्टोर लिमिट भी दे दी है। यहाँ पर दोस्तों पाँच सौ रुपये की आपको यहाँ पर डेली कार्ड लिमिट मिलेगी और साथ में आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपये डेली स्टोर लिमिट मिलेगी। क्या दोस्तों ये अलग अलग लिमिट है या एक ही है? जैसे कि मतलब कि दोस्तों अगर आपको डेली की जो है एक हज़ार रुपये की लिमिट मिलती है या पाँच सौ रुपये की लिमिट मिलती है, तो मान लीजिए मुझे यहाँ पर जो है पाँच सौ रुपये की लिमिट मिलती थी पहले डेली क्रेडिट लिमिट, और मुझे यहाँ पर जो है पाँच सौ रुपये की यहाँ पर डेली स्टोर लिमिट मिली है। तो दोस्तों क्या जो है दोनों मिलाकर ये एक हज़ार रुपये की लिमिट हो जाएगी या ये पाँच सौ रुपये ही रहेगी? जैसे कि दोस्तों मान लीजिए मैंने यहाँ पर जो है डेली क्रेडिट लिमिट में से पचास रुपये यहाँ पर निकाल लिए, पचास रुपये निकालने के बाद में क्या दोस्तों यहाँ पर जो है इसमें से भी पचास रुपये माइनस हो जाएंगे या दोस्तों इसमें से नहीं होंगे? तो वो सब जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। क्या दोस्तों हम जो है डेली स्टोर लिमिट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकेंगे, तो इसका जो है क्या प्रोसेस है इस फ्यूचर का, आज की इस वीडियो में यही चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में बेल आइकन वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए रोजाना इसी तरह की काम की इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आते हैं यहाँ पर मेन टॉपिक पे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है मैं आ गया हूँ अपने यहाँ पर मेन कार्ड पे। आने के बाद में यहाँ पर दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो अभी ऑप्शन यहाँ पर फ्यूचर लॉन्च हुआ है। अगर दोस्तों आपके में जो है ये फ्यूचर अभी तक नहीं आया है, ये ऑप्शन नहीं आया है, तो आप जो है धनी जो ऑफिशियल ऐप है उनका उनको जो है इसको ऐप को अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद में ये जो आपकी डेली स्टोर लिमिट है ये आपको मिल जाएगी अगर आपका कार्ड एक्टिवेट है तो। तो दोस्तों किन किन लोगों को ये जो है डेली कार्ड जो स्टोर लिमिट है वो मिली है वो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों इसका क्या प्रोसेस है वो जान लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मान लीजिए मुझे यहाँ पर जो है पाँच पाँच सौ रुपये की डेली लिमिट मिलती है। अब इसके हिसाब से मुझे यहाँ पर जो है पाँच सौ रुपये की डेली स्टोर लिमिट मिली है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है मैं इस डेली लिमिट का क्या कर सकता हूँ और इस डेली कार्ड स्टोर की जो लिमिट है इसका क्या कर सकता हूँ। जैसे कि दोस्तों मान लीजिए यहाँ पर जो पाँच सौ रुपये की मुझे लिमिट मिलती है, ये दोस्तों कोई अलग से आपको लिमिट नहीं मिली है। जिन लोगों के मन में ये डाउट है कि उन्हें यहाँ पर ये पाँच सौ रुपये अलग से वही यूज़ कर सकते हैं, ये पाँच सौ रुपये यूज़ कर सकते हैं, तो दोस्तों मैं उनके लिए बता दूँ ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं है। यहाँ पर दोस्तों दोनों जगह अगर मान के आप मान के चलेंगे तो ये आपके सिर्फ पाँच सौ रुपये ही हैं। मतलब कि अगर आप यहाँ पर डेली स्टोर लिमिट को अगर पचास रुपये भी यूज़ कर लेते हैं तो आपकी जो डेली कार्ड लिमिट मिलती है, जैसे कि आपको पहले मिलती थी, उसमें से भी आपके यहाँ पर पचास रुपये माइनस हो जाएंगे। मतलब कि ये जो सेम सेम है, मतलब कि दोनों एक ही है, मतलब कि सेम है। ऐसा नहीं है कि पाँच सौ रुपये आप ये भी यूज़ कर सकते हैं और पाँच सौ रुपये आप ये भी यूज़ कर सकते हैं।
तो दोस्तों मेरे कहने का मतलब ये है कि दोस्तों ये सिर्फ आपको जो है यहाँ पर धनी ने लिमिट आपको जो डेली स्टोर की लिमिट इसलिए दी है ताकि आपको जो यहाँ पर डेली क्रेडिट लिमिट मिल रही थी वो काफ़ी लोग ऐसे थे जो जो है अपने बैंक अकाउंट में ज़्यादा से ज़्यादा इसको जो है ट्रांसफ़र कर रहे थे। उसके बाद में जो है उनका फुल पेमेंट का ऑप्शन आ रहा था और आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही थी। और दोस्तों इसमें जो आप पैसा निकालते हो उसका आपको जो है यहाँ पर दो परसेंट मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप ये वाले पाँच सौ रुपये अगर यूज़ करते हो, यहाँ पर अगर यहाँ पर देख सकते हैं शॉप नाउ का आपको ऑप्शन मिलेगा। अगर आप इसको जो है शॉप नाउ में यहाँ पर जो है ये आपको डेली क्रेडिट कार्ड की स्टोर की लिमिट है ये इसलिए दी गई है, आप जो है इसमें कोई भी चीज़ जो है ऑर्डर कर सकते हैं, जो भी सामान मंगाना चाहते हैं मंगा सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको जो है यहाँ पर थोड़ा प्रॉफिट होने वाला है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर बीस परसेंट तक का यहाँ पर कैशबैक मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि अगर आप यहाँ पर सौ रुपये की कोई प्रोडक्ट जो है यहाँ पर परचेज़ करते हो तो उसमें आपको बीस रुपये का डिस्काउंट भी मिल जाता है, मतलब कि बीस रुपये का कैशबैक आपको वापस मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की प्रोसेस। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। यहाँ पर दोस्तों मेरे का कहने मतलब मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ कि ये जो लिमिट आपको मिली है डेली स्टोर लिमिट, ये दोस्तों कोई अलग से नहीं है। ये जो आपकी की जो डेली कार्ड लिमिट थी वही ये लिमिट है, ना कि कोई आपको अलग से दी गई है। मतलब कि अगर आप इसमें से सौ रुपये यूज़ कर लोगे तो आपके जो है इसमें से सौ रुपये माइनस हो जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोग को मेरे द्वारा बताई गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें और हाँ, हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।